पुरोला में रवाई जिल्ले की मांग को लेकर पंद्रवें दिन भी जारी रहा धर्ना धर्ने में बैठे बिनोध नोटियाल ने कहा कि जिल्ला निर्माण की मांग हमारे बुजर्गों द्वारा वर्सों से की जाती रही है उन्होंने सरकार से हट धर्मिता छोड जिल्ला बनाने की मांग के उन्होंने छेतर के समस्त राजनितिक दलों से भी जिल्ले की मांग के समर्थन में आने की अपील की में भी बिजेपी सरकार बैठी है और केंदर में भी बिजेपी सरकार बैठी है डबल इंजन की सरकार बैठी है मैं आप सब लोगों से ये जागरुकता के साथ ये निवेदन करता हूँ अनरोद करता हूँ कि छेत्र के तीनों विलोकों के चाहे वो प्रोला विलोक हो चाहे वो मोरी विलोक हो चाहे वो नवगों विलोक हो मेरा सभी बुद्धी जीव समाज से, बुद्धी जीव बर्ग से और नौजवानों से, बुजुर्गों से, माताओं से, बहनों से पुना एक बार फिर निवेदन है कि आप सब लोग इस पिर्थक जिल्ला रवाई जो जनपद्र नाम से जो जिल्ला बनाया जाएगा उस जिल्ले के लिए एक मंच पर आजाएं, चाहे कोई भी राजनितिक पार्टी हो, चाहे हो बिजेपी हो, चाहे कॉंग्रेस हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे आमादिम पार्टी हो, चाहे उत्राखन क्रांती दल हो, सबी लोगों से मैं आफ़ान करता हूँ कि एक मंच पर आकर के सबी लोग इस जिल्य की मांग को उठाओ और सरकार तक सदन तक इस विशे को ले जाओ जिससे कि हमारा ये जन्पद अज़ाओ